हेलो दोस्तों, ई कक्षा ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। मेरा नाम अजय पांडे है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। रविवार को पाकिस्तान ने विवादित पाक अधिकृत कश्मीर के गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र को अपनी provisional provincial status यानी अस्थायी प्रांतीय क्षेत्र का दर्जा दे दिया है, जिसका भारत ने कड़ा विरोध किया है। देखिए, भारत में जैसे राज्य होते हैं वैसे ही पाकिस्तान में प्रांत होते हैं। तो प्रेजेंट में पाकिस्तान के पास छः प्रांत थे, जो सातवां प्रांत बनाने की घोषणा की है वो गिलगित बाल्टिस्तान है। तो क्या है पूरा विवाद? क्या पाकिस्तान ने चीन के दबाव में यह फैसला लिया या भारत के द्वारा अनुच्छेद 370 हटाने के फैसले पर यह प्रतिक्रिया दी है? आइए देखते हैं। हिंदुस्तान टाइम्स का यह आर्टिकल देख सकते हैं। प्रधानमंत्री इमरान खान ने रविवार को अपने गिलगित बाल्टिस्तान दौरे पर इस प्रांत को या इस क्षेत्र को प्रांत का दर्जा देने की घोषणा की। हालाँकि अभी भी यह पूर्ण रूप से प्रांत में शामिल नहीं हुआ है, इसे अभी बस अस्थायी तौर पर प्रांत का दर्जा दिया गया है, जिसका भारत ने कड़ा विरोध किया है। इस पूरे क्षेत्र की बात करें तो गिलगित बाल्टिस्तान पाक अधिकृत कश्मीर यानी कि पीओके का भाग है, जिसे पाक ने कब्जा रखा है और भारत यह मानता है कि यह क्षेत्र पूरा पाक अधिकृत कश्मीर, लद्दाख, जम्मू और कश्मीर भारत का अभिन्न अंग है। 1970 में इसे ऑटोनॉमस एरिया घोषित किया गया और 2009 में गिलगित बाल्टिस्तान को अधिक अधिकार देने के लिए पाकिस्तान सरकार ने Gilgit Baltistan empowerment and self government order 2009 पास किया, जो उनको स्थानीय स्वशासन से को स्थानीय स्वशासन से अधिक संबंधित था। इससे पहले 30 अप्रैल को पाकिस्तान की शीर्ष अदालत ने गिलगित बाल्टिस्तान ऑर्डर 2018 में संशोधन के लिए सरकार को मंजूरी दी और उस क्षेत्र में इलेक्शन करवाने के निर्देश दिए। इस पर भी भारत ने अपना कड़ा रुख तय किया था। इस तस्वीर में आप देख सकते हैं गिलगित बा, बाल्टिस्तान क्षेत्र को, जो नीले रंग में आपको दिखाया जा रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि इस क्षेत्र में जो पाक अधिकृत कश्मीर है, इसमें पीओके होता है, गिलगित और बाल्टिस्तान। गिलगित और बाल्टिस्तान को मैं नीले कलर में दिखाया हूँ और इसके नीचे हरा कलर से पीओके दिखाया हूँ। तो जो पीओके आपको दिख रहा है इसे कहते हैं आज़ाद कश्मीर। इसे क्या पाकिस्तान क्या कहता है? आज़ाद कश्मीर कहता है। और गिलगित बाल्टिस्तान ये क्षेत्र हुए। तो ये सभी क्षेत्र भारत के अभिन्न अंग हैं, ऐसा भारत कहता है। तो इसके आगे चलते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं ये पाकिस्तान का मैप है, जिसमें पाकिस्तान के सात प्रांतीय क्षेत्र बताए गए हैं। इसमें यह चार प्रांतों में बटा है, बलूचिस्तान, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और सिंध। दो ऑटोनॉमस एरिया हैं, आज़ाद कश्मीर यानी कि पीओके और गिलगित बाल्टिस्तान। इसके अलावा एक और है जिसे हम फेडरल कैपिटल टेरिटरी कहते हैं, इस्लामाबाद। तो कुल मिलाकर ये सात क्षेत्र हैं पाकिस्तान के पास।
यह विवादित गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र, आपको बता दूँ कि इसी माह गिलगित बाल्टिस्तान क्षेत्र में इलेक्शन करवाने के निर्देश भी दिए गए हैं, जो 18 नवंबर को हो सकता है। हालाँकि अभी कोरोना के कारण यह स्थगित हो सकता है, पर अभी तक यह तय किया गया है कि नवंबर माह के बीच में होगा। इसी विरोध को आगे बढ़ाते हुए कुछ पाकिस्तान के कुछ राजनीतिक पार्टियों ने 8 अक्टूबर को सरकार के खिलाफ नारेबाजी की। उनका कहना है कि सरकार गिलगित बाल्टिस्तान के संसाधनों का अधिक दोहन कर रही है और उनसे साझा भी नहीं कर रही है। इसके साथ ही कई अधिकारों के लिए भी विरोध किया गया। भारत की रुख की बात करें तो सरकार की तरफ से अनुराग श्रीवास्तव, जो प्रवक्ता विदेश मंत्रालय हैं, उन्होंने स्टेटमेंट दिया। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर ट्वीट भी किया किया गया है और उन्होंने कहा कि भारत सरकार पाक के इस कदम का पुरजोर विरोध करता है। इसके आगे उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर, लद्दाख, गिलगिस्तान यह भा, तीनों भारत के अभिन्न अंग हैं और भारत ने इसके साथ ही कड़ा विरोध जारी किया। अब इसका दूसरा एंगल ये भी देखने को मिलता है कि क्या पाकिस्तान ने चीन के दबाव में ऐसा किया, क्योंकि गिलगित बाल्टिस्तान वाला जो क्षेत्र है ये चीन पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर आर्थिक गलियारे से गुजरता है। तो क्या इस क्षेत्र को पाकिस्तान चाहता है कि इस क्षेत्र में आए, इसलिए वो क्या कर रहे हैं कि या तो फिर भारत जो 370 हटा है जम्मू कश्मीर, उसके अगेंस्ट में ये प्रतिक्रिया दी है। तो यह वीडियो आपको कैसा लगा?
कमेंट करके ज़रूर बताएँ और अगर अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी करें और मेरी हर वीडियो के नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें। तब तक के लिए धन्यवाद।